हेलो welcome दोस्तों, मैं हूं किशोर, आप देख रहे हो Radhe Bits. तो फ्रेंड्स स्वागत है आपका Sunday QnA में। तो दोस्तों आपने Ask Kishu लगा करके हमें कमेंट सेक्शन में कुछ सवाल पूछे थे, हम उसका जवाब देने वाले हैं। तो प्लीज़ वीडियो को बिना स्किप के एंड तक देखे रहे और आप हमारी चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि ऐसे वीडियो हम आप तक पहुँचाते रहे। तो आइए चले देखते हैं। तो दोस्तों बात करते हैं सबसे पहले सवाल की। तो यहाँ पे सबसे पहला सवाल है शाहिद गेमर वाईटी का। इन्होंने कमेंट किया है vivo y20 में। इनका सवाल है, भाई मैं आपको एक सवाल पूछ रहा हूँ, इसका पोर्ट्रेट क्यों काम नहीं करता है? तो देखिए सर, पोर्ट्रेट काम ना करने की एक ही वजह होती है, या तो आपके कैमरे में कुछ ऐसी सेटिंग्स हो चुकी है। तो आप क्या कीजिएगा, सेटिंग्स में जाइए और एक बार कैमरा सेटिंग्स जो है वो रीसेट कर दीजिए, आपका पोर्ट्रेट डेफिनेटली काम करने लग जाएगा। अगर ये जो मैं बता रहा हूँ वो आपको समझ में नहीं आ रहा है तो आप मुझे Facebook पेज पर मैसेज कीजिए, मैं एक अलग से वीडियो बना के आपको भेज दूँगा ताकि आप इजीली जो आपकी प्रॉब्लम है वो सॉल्व कर पाओ। तो दोस्तों यहाँ पे अगला सवाल है रोशनी कुमारी का। इनका सवाल है सैमसंग जे सिक्स का अकाउंट कैसे रिमूव करें। तो आपको कौन सा Account Remove करना है वो तो आपने लिखा ही नहीं, उसमें Google account, Facebook account, WhatsApp account, बहुत सारे अकाउंट्स आते हैं। बट एनीवेज कोई भी अकाउंट्स आप रिमूव करना चाहते हो तो ये जो मैंने आपको बैकअप एंड रीसेट की प्रोसेस बताई है ठीक वैसा ही कीजिए। अगर आपका सैमसंग अकाउंट है और वो रिमूव नहीं हो रहा है तो लास्ट में जब आपको पासवर्ड एंटर करने को बोलता है बैकअप एंड रीसेट में, तो आप सैमसंग अकाउंट वाला पासवर्ड एंटर कीजिए, आपका जो भी डेटा है सब कुछ फॉर्मेट हो जाएगा और आपके जितने भी अकाउंट्स है सब कुछ यानी कि क्लियर हो जाएगा, सब कुछ रिमूव हो जाएगा। तो दोस्तों बात करते हैं यहाँ पे अगले सवाल की। तो यहाँ पे अगला सवाल है पायल गुर्जर का। इन्होंने कमेंट किया है वीवो वी सेवेंटी में। इनका सवाल है, जैसे कि आपकी इस वीडियो में मैंने देखा कि ऐप्स रीसेट करने के बाद भी आपके पास ऐप्स डिलीट नहीं हुई, तो क्या ऐप्स डिलीट नहीं होते हैं और उनके अंदर के डेटा भी डिलीट नहीं होते हैं? Please clear me about that. तो देखिए ये जो मैंने आपको प्रोसेस बताई उससे बैकअप एंड रीसेट की ही प्रोसेस है, यानी कि सब कुछ डिलीट हो जाता है ऑल फॉर्मेट। और बात रही मेरी कि मेरा क्यों डिलीट नहीं हुआ, तो ये जो फ़ोन मतलब जैसा कि आप नया फ़ोन लेते हो और जैसा सब कुछ सेटिंग्स होता है वैसा ही इसके अंदर है। ये एक डेमो फ़ोन था तो इसको मैंने आपको सिर्फ बताया कि इस तरीके से आप इसमें बैकअप एंड रीसेट कर सकते हो। तो इसमें मेरा जो डेटा था वो भी मतलब क्लियर हो ही चुका है, लेकिन इसके जो सेटिंग्स थे जैसे कि मैंने आपको दिखाया इस फ़ोन में, तो ये एक डेमो फ़ोन है तो सिर्फ आपको दिखाने के लिए ये मैंने एक वीडियो बनाया था। तो डेफिनेटली मेरा भी डेटा डिलीट हो चुका है। और बात रही कि ऐप्स के अंदर के जो डेटा है उसकी, तो वो सब कुछ डिलीट हो जाता है, ऑल फॉर्मेट हो जाता है। तो दोस्तों बात करते हैं यहाँ पे अगले सवाल की। तो यहाँ पे अगला सवाल है विकास विक्रांत का। इन्होंने कमेंट किया है vivo y12s में क्या ये फ़ोन ड्यूअल वॉल्टी है?
तो हाँ भाई, ये फ़ोन ड्यूअल वोल्टी है, आप इसमें एक साथ दो फोर जी सिम कार्ड चला सकते हो, यानी कि आप इस फ़ोन में एक साथ दो जियो के सिम कार्ड चला सकते हो। तो दोस्तों यहाँ पे बात करते हैं अगले सवाल की। तो यहाँ पे अगला सवाल है विनोद तारोल का। इन्होंने कमेंट किया है कि वीवो वी ट्वेंटी का Keyboard Setting कैसे करें। तो सर आपने कैसे सेटिंग करे वो तो मैं आपको बता दूंगा, लेकिन इसमें क्या सेटिंग्स करना है वो तो आपने लिखा ही नहीं। बट एनीवेज आपको सेटिंग्स करना है तो आपको जो स्पेस का ऑप्शन देखने को मिल जाता है उसके पास में ही एक डॉट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, वहीं पे आप कुछ सेकंड प्रेस करे रहे और वहीं पे ही आपको कीबोर्ड सेटिंग्स का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। और ये जो मैं आपको बता रहा हूँ वो आपको बात समझ में नहीं आ रही है तो आप Facebook पेज पे मैसेज कीजिए, मैं उस पर एक अलग से वीडियो बना के आपको भेज दूँगा। तो दोस्तों बात करते हैं यहाँ पे अगले सवाल की। तो यहाँ पे अगला सवाल है योगेश महानोर का। इन्होंने कमेंट किया है कि मेरा एक वीवो का मोबाइल है, कुछ काम नहीं कर रहा है, तो कैसे Reset करें प्लीज़। तो देखिए आपके पास जो वीवो का मोबाइल है वो कौन सा मॉडल है, यानी कि वो कौन सा फ़ोन है, आपने वो कमेंट में लिखा ही नहीं है। और बहुत सारे वीडियोस मेरी चैनल पे अवेलेबल है बैकअप एंड Reset का, तो आप सर्च सर्च कीजिएगा आपका जो भी मॉडल है वो, तो आपको वो वीडियो देखने को मिल जाएगा। आप उस तरीके से बैकअप एंड Reset कीजिए, डेफिनेटली आपका जो मोबाइल है वो काम करना शुरू कर देगा। तो दोस्तों बात करते हैं यहाँ पे अगले सवाल की। तो यहाँ पे अगला सवाल है आदित्य कुमार का। इन्होंने कमेंट किया है Best Smartphone Under 10K। अगर आपको दस हज़ार के आसपास का एक फ़ोन चाहिए तो Samsung Galaxy M zero one S आता है, ओप्पो ए फिफ्टीन आता है, फिर vivo y12s आता है। आपके पास ये तीन ऑप्शन है, आपको जो पसंद है वो आप ले सकते हो इनमें से। वैसे मुझे इनमें से कोई भी एक फ़ोन लेना होता तो मैं चूज़ करता Samsung Galaxy M zero one S. तो दोस्तों बात करते हैं यहाँ पे अगले सवाल की। तो यहाँ पे अगला सवाल है शैलेंद्र रावत का। इन्होंने कमेंट किया है Oppo A5 2020 backup and reset में कि ऐसा करने से क्या मोबाइल का ऑल डेटा डिलीट हो जाएगा क्या, रिप्लाई प्लीज़। तो हाँ, बैकअप एंड Reset करने से आपका फ़ोन में जो भी डेटा है सब कुछ डिलीट हो जाएगा। आपके accounts, Facebook accounts, Google accounts, Play Store ID, सब कुछ ऑल डिलीट, ऑल फॉर्मेट हो जाएगा। तो दोस्तों बात करते हैं यहाँ पे लास्ट सवाल की। तो यहाँ पे लास्ट सवाल है सुप्रिया रक्षित का। इन्होंने कमेंट किया है कि वीवो वी ट्वेंटी में जो इंटरनेट स्पीड मीटर की मैंने जो ऐप्स बताई थी वो सिर्फ एक ही मिनट काम करती है। तो देखिए ये एक वीवो का सॉफ्टवेयर इश्यू है, पता नहीं ये वीवो कब फिक्स करेगा। अदरवाइज आपको ऐसा प्रॉब्लम फेस हो रहा है तो आप बैकग्राउंड में इसको लॉक करके रखिए, तभी शायद ठीक तरीके से ये वर्क करने लग जाएगा। तो दोस्तों ये था हमारा आज का Sunday QnA. अगर आपका भी कोई सवाल है तो आप किसी भी वीडियो पे Ask Kishu लगा के हमें कमेंट कर सकते हो, हम नेक्स्ट संडे आपका भी सवाल जो है वो पिक कर लेंगे। और दोस्तों आप मुझसे लाइव चैटिंग करना चाहते हो तो Facebook पेज पे मेरा अकाउंट है Radhe Bits करके, आप वहीं पे भी मुझे फॉलो कर सकते हो। और मैंने लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, तो आप वहाँ जाके भी डायरेक्टली मुझे फॉलो कर सकते हो। तो I hope you guys कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपका कोई भी सुझाव हो तो आप हमें नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। एंड अभी तक आपने हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लो, क्योंकि मैं रोजाना ऐसे ही वीडियो लेकर आता रहता हूँ। Thanks for watching this my video. आज के इस वीडियो में इतना ही दोस्तों। Thank you so much, bye bye friends.